गाइस, आज मैं आपको Ram Mandir के निर्माण के बारे में बताने जा रहा हूँ। फैक्ट नंबर वन, Ram Mandir की नींव रखने के लिए देश भर से करीब दो हज़ार पाँच सौ सतासी सत्यासी पवित्र स्थानों से मिट्टी एकत्रित की गई है, जिसमें से यमुना, हल्दी घाटी, केदारनाथ, बद्रीनाथ, गंगा जैसे पवित्र स्थान शामिल हैं। फैक्ट नंबर टू, Ram Mandir की नींव रखने में करीब 150 नदियों के पवित्र जलों का उपयोग किया गया है। इस संग्रह में आठ से ज़्यादा बड़ी नदियाँ, तीन समुद्र और श्रीलंका के 16 स्थलों से पवित्र जल लाया गया है। साथ ही मानसरोवर के जल का भी उपयोग किया गया है। फैक्ट नंबर थ्री, इस मंदिर के नीचे करीब 2000 फीट की गहराई पर टाइम कैप्सूल को रखा गया है। इस टाइम कैप्सूल में राम जन्मभूमि और अयोध्या भगवान श्री राम से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारियां का समावेश है। इस कैप्सूल से हजारों सालों बाद भी लोग इस मंदिर के बारे में जान पाएंगे। फैक्ट नंबर फोर, इस मंदिर को तमिलनाडु के एक साधु ने सोने और चांदी की दो ईंट जिसमें तमिल भाषा में जय श्री राम लिखा है, भेंट किए, जिसका उपयोग मंदिर के निर्माण में किया जाएगा। फैक्ट नंबर फाइव, इस मंदिर को पूरी तरह से पत्थरों से बनाया जाएगा, जिसमें किसी भी तरह के मेटल जैसे लोहे और स्टील का प्रयोग नहीं किया जाएगा। वीडियो को लाइक और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।